खरे कृष्णा आप सभी को और गणीश चतुर्थी की हारदिक शुब कामना है और वैदिक आज स्कूल जा रहा है वैदिक ने पूजा कर ली है और जैजी की न आपने तिलक लगा के और भगवान जी को नमस्कार किया उसको बोलते हैं पूजा करना तो बस अभी मैं जो गण गोबी मटर बनाया है और पूड़ी बनाई ये साथ में और लड़ू मैं कर ले क्या आगई थी तो बस अभी वैड़ी को छोड़ते हैं फिर उसके बाद में आकर के गणेश जी की स्थापना करके अच्छे से पूजा करूँगी वेटर सबको सिखा क्याता है रादे रादे करना हेलो मैं ने बुला हलो फिर बोलता है मैं रादे रादे किया करो अच्छी बात होती है से गंदी बात होती है हलो करना कि इतना रश हो जाता है यहां पर को स्कूल छोड़ दिया है और यह मेरे पैस ना गाड़ी में गिलॉय रखी थी तो इसको सुबह सुबह थापना करूंगी इसलिए आम के पत्ते लेने के लिए जारी हूं हमारे गार्डन में नीचे लगा हुआ है आमका पेड़ है तो इससे ही तोड़ लूँगी लूँगी आप मैं जारु वैदिक को लेने के लिए टाइम हो गया है और आज मैं आपको कराऊंगी गन्पती जी के मंदिर के दर्शन हमारे यह पे ना पड़ोस में बहुत अच्छा पांडाल लगता है यह गन्पती जी का तो उस पांडाल के दर्शन में अपको पराती हूं पहले वैदिक को लेकी आऊंगी लेकिन उसके बाद जाओंगी वह पे तो वैदिक को तो गया है मैं जिसे स्कूल से लिया उसके बाद ही मंदिर जाओंगी सीधे और बस फिर वहीं से आपको दर्शन कराऊंगी और बहुत मतलब बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है हमारे उधर पास में यह जादा दूर नहीं है हमारे घर से तो मैं वहां पर आपको लेकर जाओंगी और बोल रहे हैं बहुत अच्छी डेकोरेशन हुई यह इस बाद वैसे तो हर बार होती है सब्सक्राइब भलता तो मैं आपको भी महां पर लेकर चलती हूँ अच्छी जहां पर मंदिर में को जाना है वहां पर अभी से इतना रश है तुम्हें सोच्रों हमाएंगी तब तक तो पतानी कितना रश होगा तो बहुत ज्यादा रश है कार्स वगयरा बहुत बिल्कुल ज तो बस वही चेक कर रहे थी कितनी स्पेस है या नहीं है तो कार उसी एकॉर्डिंग पार्ट करूंगी फिर बैदिक को ना गोद में उठा के लेके जाना पड़ेगा झाल झाल कि अधिक के स्कूल आ गई हूं और आज इतनी जाधा गर्मी है ना फिर मैं इस ही चला के बैठी हूं कार में तो वैसे ही बैठी थी पर बहुत जाधा गर्मी आज तो तो फिर अभी बस उसको लेने के लिए जा रही हूं मेरा चिकु आगे आये और चिकु ने ना देखो कितना सुंदर फ्लावर बनाया था तो दिखा रहा दिखा चिकु तोड़ो नहीं ना बिटा फ्लावर ये देखो तो प्यारा वाइट कलर घाथा इसको और अरे हैंड्स भी दिखाऊ सबको ये देखो इसके और ही हुगए हैं फ्लावर को पकड़े पकड़े अब हम लोग जा रहे हैं गनपती टैंपल और मैं आपको वहां के भी दर्शन करवाँगी थना चिक्कू करवाएंगे ना सबको बोलो तो सही सबको मैं आगया हूं स्कूल से इधर देखके बोलते हैं कैमरा में मैं अब मैं ममा की चाहत टैंपल जा रहा हूं ओके मन्देर जा रहे हैं आप लोग बस यहां से पैदल जा रहे हैं क्योंकि अल्रेड़ी एक राउंड काड़ चुकी हूं पार्किंग बिल्कुल भी नहीं मिल रही है तो बस पार्किंग देखो कितनी ज्यादा भरी हुई है य सब्सक्राइब में तो तो अभी तो हम डे में ऐसे आ गए ते दर्शन के लिए प्रशादम लेले बटा बहुग लेले मुग टड़ाना है पंड़जी को यह इस तरीके से हैं मैं आपको यहीं से दर्शन करवा देती हूं मंदिर के मैं कि सब्सक्राइब में चाजी को भी बहुग लगाना और उसके बाद में आर्ती कर देंगी बस यह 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 रे कनेजी यहां पर राधा कृषिन जी और बिहारे जी अब भोग लगाऊंगी मैं बस हम लोग छट पे आये हैं अभी और आज नहीं मंदिर में इतनी सुन्दर लाइटिंग है लेकिन मैं इसको लेके नहीं गई है अक्शली हस्बंट भी जल्दी आ गए आज बनाएं लौकी वाली डाल बनी है और उसके साथ थोड़े से राइस खायते मैंने और वैदिक ने भी खा लिया है मेरे साथ में अब हस्बं घाएंगे क्योंकि मुझे आज नहीं आरती भी करनी थी तो गनेश जी की भी आरती थी इकाना जी की तो मैं करती हूं और इसके साथ साथ बस यही सब चल रहा है अब कल देखते हैं कैसे प्लाइन करते हैं नेक्स डे तो कल भी फ्लावर्स लाके और पूरा मंदे डेकोरेट करूंगी और उसके बाद में फिर हम लोग नेक्स डे जो है वह सेलिब्रेट करेंगे तो मैं सोचरू इस बार ना गंपती जी को पूरे ही दिन रखोंगी वो मेरे लिए एजी रहता है क्योंकि मैंने इतने प्यार से गंपती बनाए है तो पूरे ही टाइम रखोंगी नहीं तो मैं 5 डेस के गंपती जी लाती हूं इस बार में सोचरू पूरा 10 डेस का ही करूं तो सोचा तो यही है कि 10 देज तक कर पाऊंगी मैं वैसे भी मुझे लेसन प्यास की दिक्कत होती नहीं है मैं खाती भी नहीं हूं तो मुझे प्रॉब्लम नहीं है तो मैं 10 देज तक करूंगी गनपती जी का आज ना ची को यहां पर एक मिल्ली आई थी गई अपतो बट फिर तो इता उच्छा मौसम उरा था दो तीन दिन पहले तो दो दिन पहले तो ममा मैं जूला जूल सकता हूं रुक जूठीक से देख ले ना मियाओ न्याओ यहां पर हांजी नहीं है आप कर लो गर्मी सी है पर टाइम पास हो जाता है चाट प्या थोड़ा खाना पूड़ी बहुत जादा पसंदें बहुत जादा अलू पूड़ी पसंदें इसको तो आज तो गोबी भी आश्ली ना अने लग गई यहांपे वैसे तो गोबी आती नहीं है यह मौसम में लेकिन बता नहीं अब भी मिलने लग गई है बोलते है शिम्ला की तरफ आ रही है तो वहां से आती है यहां पर तो पापा जी ना ऐसी एक टेस्ट के लिए ले आये थे कि क्या पता कैसा टेस्ट हो इसका वैसे अभी ये गोबी का सीजन सीजन जो है वो सर्दियों में होता है अभी तक आई मतलब देखते नहीं है अम नॉर्मली पर अभी वो कह रहे थे कि कोल स्टोरेज नहीं है फ्रेश है हमने ट्राइ कि आज अच्छी लगी वैदी की तर आओ काम और फ्रेश थी लोग जो गोबी थी ऐसा नहीं था एकदम कच्छी कच्छी होती है वैसी थी बहुत टेस्टी थी तो बना ली हमने आज और आप देखते है कल क्या बनाएंगे मुझ यह पैना पजामा टी-शिट पैना फिर और अब देखते है क्या करना है नेक्स दे की प्लानिंग ममा अपने राउंड्स लगा ले मंदिर गयते है और चिकु मंदिर से बलून लाया है हम नीचे सोसाइटी वाले मंदिरी गयते है क्या लायो चिकु दिखाओ सबको अरे वाँ चलो आजो कम पानी में प्लीज मेरा नाइफ लाके दे दो तो वह कहते है किसने बोला ऐसा कौन गये जलबाले देव का वरूंदेव पानी के इंदर जाके ढूंड के लाए और उन्होंने ना हीरे मौतियों वाली फुलाडी लेका है बहुत सुन्दर सी एक नाइफ लेका है बोलते हैं यह लो तुमारी कौलाडी मिल गई तो कहते हैं नहीं नहीं यह मेरी नहीं है मेरी तो ऐसी नहीं थी यह तो आपकी है मैं ऐसी कौलाडी उस नहीं करता है सौरी यह मेरी नहीं आप ले जाओ बोलते हैं ओके बोलते हैं ठीक है फिर से लेके आता हूं अब फिर से तुबहरा से जलके एंदर गये जलके अंदर जाने के बाद में वो rare कि अफिर फिर पूस्ट है यह बहितु अजयाजी दोस्तों इस तरह से खानिय arguments सुनाrapके चिकू को नैट में सुलाती हूँ तो यह बहुत अच्छा पैरेंटिंग का तरीका है आप ही इसे अपने बच्चों के साथ अजमाएं और बच्चों को नाइट में अच्छी कहानिया सुना कर सुलाएं